नमस्कार नियूज आज के इस बुलिटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ जुनेत और खबरों के श्वाइट करते हैं विधान सभा से विधान सभा के बजट सत्र में बुद्वार को शिवरा सरकार का आखरी बजट पेश होनी वाला है विधान सभा में करीब दो लाख करोड का बजट पेश करेंगे बताया जा रहा है कि इस बजट में शिक्षा, स्वास्त, क्रशी और रोजगार पर पूरी तरह से फोकस किया गया है सरकार के मंत्रियों की माने तो इस बजट में सब भी वर्गों का ध्यान रखा गया है मध्यम वर्ग के लोगों के लिए भी बजट में कैसो गाते हैं किसानों के साथ साथ ग्रणियों का भी विशेश ध्यान रखा गया है केंदर के बजट की बात करें तो पूरे बजट में कहीं भी मध्यम वर्ग के लोगों को कोई रहत नहीं दी गई है वहीं 36 गड़ सरकार का बजट भी पूरी तरह से महिलाओं पर फोकस रहा है अब मध्यपरदेश सरकार का ये आखरी बजट मध्यम वर्ग को कितनी रहा देता है ये तो विधान सभा में बजट पेश होने के बाद भी साफ हो सकेगा जो भी डिव डेट थी 28 मार्च और उसके बाद एक अप्रेल सरको ने रहन दे ले गया जिन बेंकों की इस्तिति सुद्र होती है उनकी साख सीमा भी मजूद होती है और उन्हें एपेक्स के दोरा नाबाड के दोरा उना रहन वितरन करने के लिए अधिकार पत्र भी मिलते है पैसे मिलता है तो मैं राज के सभी बेंकों से यह पिक्षा करता हूं कि रिण की वसूली वो समय बद करें जैसे कि 0% का अलाब अधिकतम किसान ले सके फिर मदबदे सरकार ने यह भी ने लिया है कि जिन किसानों ने अलगपाने रिण लिया और अपरया करोंड से नहीं अपर्टर सेक्टर की बेंकों को मदबदे सासर करेगा और जो उनका मुल्दन है मुल्दन की दो किस्ते की गई है एक किस्ता अदा करने पर उस हिद्गराई को 15,000 रुपए का नगत रिन भी उपलद दो काया जा सकेगा एक तौसर जो हमारे नीति की बिना ब्याच का किसान वो दिसार में मदबदे सासर कर हमारे सेस्व मुखमति का एथियासिक निड़े है हमारे साकार्ता मंतरी विश्वास हरांगी का एथियासिक प्रेसला है उसमें हम सब आगे बढ़ेंगे भोपाल से बिरो रिपोर्ट निउज आज मदबदे प्रदेश विधान सभा में चल रहे बजट सत्रक के दूसरे दिन दिवंगतों को श्रिधान जली दी गई इसमें अभी नेत्री श्री देवी और श्रशी कपूर का भी नाम था लेकिन आखरी वक्त में दोनों का ही नाम हटा दिया गया इसके पीछे इनकी मोत से जुड़े विवात को बताया गया है उधर कॉंग्रिस ने श्री देवी का नाम हटाय जाने का विरोत किया कॉंग्रिस विधायक गोविंद संग ने कहा कि वे सामपर्दायक तक का विरोत करती रही इसलिए भारती जनता पार्टी के दबाव में आकर प्रदेश सरकार ने उनका नाम लिस्ट में से हटा दिया वहीं विधायक मुकेश नायक ने कहा कि मोत के कारणों की वज़ा से श्री देवी का नाम श्रद्धान जली सूची से हटाया गया मुझे जानकारी नहीं है मुझे ऐसा लगता है कि जब तक उनकी मृत्तु का कारण इसपस्ट नहीं हो जाए शायद एक कारण ये हो सकता है बहुत बड़ा कारण है किसी व्यक्ति का चरित्र किसी व्यक्ति की जीवन किसी व्यक्ति की मृत्व किस कारण से हुई है किस कारण से जीवन में सुचिता है किस कारण से मृत्व हुई है ये बहुत बड़ा सोच का कारण होता है भोपाल से बीरो रिपोर्ट नियू उजाच और अब बात करें अगर उप्चनाव की तो मध्धपरदेश के शूपुरी जिले के कौलरस और अरशोक नगर जिले के मुगावली विधान सभा उप्चनाव की मत गरना बुदवार 28 फर वरी को होगी कौलरस उप्चनाव के वोटो की गिंती के लिए 23 राॉंड होगे जबकि मुगावली में मतो की गरना 19 राॉंड होगी कॉलरस उप चुनाव में 22 और मुगावली में 13 उम्मिद्वार चुनाव मेदान में है मुख्य मकाबला कांग्रेस और बीजेपी के बीच है मुगावली में बीजेपी से 22 आहिप और कांग्रेस से ब्रजेंदर सिंग यादव तो दूसरी और कोलरस में कॉंगरेस से महेंदर सिंग्यादाओ और देवेंदर जेन बीजेपी से चुनाओ मैदान में है विधान सभा चुनाओ से पहले हो रहे इन उप चुनाओ को सेमी फाइनल के तोर पर देखा जा रहा है हाला कि काउंग्रेस और बीजेपी दोनों ही उप चुनावों में जीत का दावा कर रहे हैं भौपाल से बीरो रिपोर्ट नियूज आज दुबई पब्लिक प्रोसीकुशन डिपार्टमेंट ने जाच के बाद बॉलिवोड एक्टर श्री देवी के शरीर को उनके परिवार को सोब दिया है डिपार्टमेंट श्री देवी की मोत के मामले में अब कानूनी प्रकरियाओं को पूरा कर चुका है मीडिया से बात करते वे दुबई पूलिस ने बताया कि श्री देवी के मोत से जुड़े केस को बंद कर दिया गया है दुबई की जाच एजेंसियों ने इस मामले में पहले ही किसी तरह के साजिश के एंगल को खारिच कर दिया था पूलिस ने परिजनों और भारती वानज दूतावास को श्री देवी के पार्थी शरी को ले जाने का अनुमती पत्र दे दिया है बैहद हाई प्रोफाइल केस होने के कारण दुबई पूलिस इस मामले में फूंक फूंक कर कदम उठा रही है वह श्री देवी का शव उनके परिजनों को सोपने से पहले सो फीसदी निश्टिन्त होना चाहती थी शव मिलने में हो रही देरी की यही वज़ा थी गॉलिर में बहुत चर्चित सेजल हत्या कांड में पूलिस अब सेजल जवान की तलाश में जुट गई है पुलिस इस मामले में सेजल के दूर के रिष्टे में भाई पंकद चोहन को पहले ही गरफतार कर चुकी है वह है उसका जीजा धर्मेंद्र कुश्वा अभी भी फरार है धर्मेंद्र कुश्वा से आर पीएफ में जवान है जो अपनी सर्विस रिवालवर लेकर फलदान के कारेकरब में पहुंचा था धर्मेंद्र कुश्वा नहीं पिस्टल से फायर किये थे और गोली लगने से साथ साल की मासूम सेजल की मोथ हुई थी परिवार के लोगों ने आरोपियों को बचाने के लिए 11 दिन का वक्त लगा दिया हाला कि पुलिस 304-1 का मामला दर्जकर जाँच कर रही थी धर्मेंद्र कुश्वा दूसरे राज्य में पदस्त है जिसके चलते गोलीर पुलिस ने CRPF के हेड आफिस को पत्र लिखा है और उसके लिए हम लोग शिग्र ही ऑगनाजिशन से संपर कर आगे की कारवाई करेंगे गौलिर से भूपेंद्र साहू न्यूज आज इस बुलिटिन में फिल हैल मेरे साथ इतना ही लेकिन ज्यादा अपडेट्स जाने के लिए देखते रहे हैं न्यूज आज नमसकार